लोटस हरवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल्चौद्री आज हम बात करेंगे डियाबेटीज में राम मढ है इस्ट्रोबेरी तो कैसे फायदा करते हैं मैं आपको बता रहा हूं लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप से बोलना चाहूंगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब करने बेल आइकोन की घंट की बजा दें जिससे हमारे आने वाली सभी वीडिय का सबसे ज्यादा रहता है ऐसे लोग जो सद्रीक रूप से निश्क्री रहते हैं और डाइट में तमाम अनहील्दी फूट्स का सेबन करते हैं उन्हें डाइबिटीज सबसे कि जल्दी हो सकता है भारत में डाइबिटीज के मरिजों की संक्या इसकदर बढ़ रही है कि देश को अब डाइबिटीज के नाम से भी जाना जाने लगा है कि बीमारी में इलाज के साथ साथ डाइट डाइट को लाइफश्टाइल से जुड़े नीवो को ज़्यान जरूर रखना चाहिए इस बीमारी में मरीज क्षाने पिनेओं को लेकर के अंक्सार कंफिजन में रहते हैं यही कारणा ने मरीज हिलली फलों का सेबन करना भी बन कर देते हैं कि आप जानते हैं कि डाइबेटिज के मरीजों के लिए इडृबेरी किस और शोदी से कम नहीं है बाइदेस्च में इस्टोवेरी और खाने का तरीका मैं आपको बता रहा हूं बाइदेज में स्टोवेरी के फैदेज है इस्टोवेरी बिटामिन और मेनल से भरपूरống एक फायदेव juvenile है स्वाध मेंčेष्टि होने के साथ ही इसमें मौजूद गुण मोन है या शरीर के लिए बहुत फायदेबंद होते हैं इसथाफबर्य में मौजूद गुर्ण ना सिर्फ डाउबटिस के मरेज़ों के फायदेबंद माने जाते हैं बालकि six seven करने में बजन को टूल करने में भी फाइदेमंद माना जाता है अक्षा लोग इसे मीटाफल समझ कर डाइबेटीज में खाने से बचते हैं लेकिन इसमें मौझूद गुड ब्लड सुगर को कंट्रोल करने में लेकर करके कई गंबीर समस्याओं से बचाने में मददगार साबित होता है इसमें मौझूद जरूरी बिटामिन डाइबेटीज में आउसेदी का काम करते हैं इस्टोबेरी में एंटी ऑक्सिदेंट और पॉलिफोनिक गुड पाये जाते हैं जो बिलट सुगर को कम करने में लेकर के इंसुलिन रिजिटेंस को ठीक करने में मदद करते हैं इसके अलावा इस्टोबेरी में बिटामिन सी का परियाप्त मात्रा होती है जो बजन ठीक रखने और रोगियों का रोग प्रत्रोदक छमता को बढ़ने में मदद करते हैं इसका स इसमें मौझूद घुलंसील फाइबर और एंटी ऑक्सिदेंट शरीर में बलेट सुगर के इस तरको कंट्रोल करने में मदद करता है इस्टोबरी में एंथोसाइनिन नामा कंपाउंड की पर्याप्त मातरा होती है जो शरीर को सूजन ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस और इंसुलि कर बिटाविन-C की पर्याप्त मातरा होती है जो डाइबेटिस के मरीजों का बजन ठीक ठीक रखने और इम्यूटी बढ़ाने में मदद करते हैं टाइब टू डाइबेटिस के जोखिम को कम करने में इस्टोबरी का सेबन बहुत फाइदेबंध होता है इस्टोबरी तवा कर सकते हैं निवीत रूप से इस्टोबरी का सेवन करने से हाट और कैंसर जैसी बीमारियों के जोखिम को कम करने में मदद मिलती है डाइबेटिस जैसी गंभीर बीमारी से बचने के लिए डाइट में सबजियां फल और साबुत अनाजका को सामिल करना फाइदेबंध होता है इसके अलाबा निवीत रूप से सारीरिक शरम या योगा एक्सरसाइज करने वाले लोगों में भी डाइबेटिस का खत्रा कम रहता है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद